કે પ્રસંગને અનુરૂપ આપને ઉદ્બોધન કરે. આદરણીય સંજયસિંહજી.
भारत माता की इंकलाब, इंकलाब। मंच पर आसीन आज के कार्यक्रम के हीरो और हम सबके बहुत ही प्रिय भाई hardik patel जी को उनके जन्मदिन पर हृदय से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि आपको ईश्वर दीर्घायु दे, आप तरक्की और उन्नति के रास्ते पर आगे बढ़ते रहें। मंच पर आसीन एआईसीसी के राष्ट्रीय महासचिव और बिहार के प्रभारी, gujarat के मजबूत नेता शक्ति सिंह गोहिल जी, भाई hardik patel जी का फोन चार पांच दिन पहले मुझे आया और उन्होंने कहा कि gujarat ચેતના સંમેલન मैं अपने जन्म दिवस के दिन आयोजित करना चाहता हूं, जिसमें पूरे gujarat के लोग हिस्सा लेंगे, उसमें आप शामिल होइए। तो मैंने कहा मैं बिल्कुल आऊंगा, लेकिन मैं जब यहां पर आया तो मेरे दिमाग में कई बातें चल रही थी। मैंने सोचा कि gujarat चेतना, gujarat की चेतना से अगर बात की जाए, gujarat को चेतना से अगर जोड़ा जाए, तो आजादी के आंदोलन में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने पूरे हिंदुस्तान को आजादी के आंदोलन में खड़ा किया था। gujarat ने चेतना दी थी हिंदुस्तान को। और जब 74 का समय आया तो एक छोटा सा आंदोलन यहीं gujarat से निकला था और वो था मेस की फीस बढ़ने का आंदोलन। उसके बाद आज की बात अगर हम करें तो आज जो राजनीति चल रही है, गांधी के gujarat से, सरदार वल्लभ भाई पटेल के gujarat से, ऐसे gujarat से जिसने नैतिकता के मापदंड को खड़ा किया, जिसने पूरे देश को दिशा देने का काम किया। मैं अमेरिका गया था पार्टी के एक कार्यक्रम में, वहां एनआरआईज ने मुझे बुलाया था। एक अंग्रेज ने मुझसे पूछा आप कहां से आए हैं? मैंने कहा इंडिया से आया हूं। उसने कहा ओ गांधी। उसको इंडिया का मतलब गांधी समझ में आता है, मोदी समझ में नहीं आता। यह आपकी पहचान है, इसको याद रखिएगा।
गांधी समझ में आता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल जिनके जीवन के बारे में पढ़िए और जानिए तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक घटना उनके बारे में जब मैं पढ़ता हूं और उनके बारे में बोलने का अवसर आता है तो मैं उसे जरूर याद करता हूं कि कितने बड़े व्यक्तित्व के धनी थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, कि वो कोर्ट में एक मुकदमे की बहस कर रहे थे। उस दौरान उनको पर्ची पर सूचना मिली कि आपकी पत्नी का निधन हो गया है। उस पर्ची को वो जेब में रख लेते हैं, अपनी बहस जारी रखते हैं, मुकदमा लड़ते हैं, मुकदमा जीत जाते हैं, तब बताते हैं कि हमारी पत्नी का निधन हो गया है। इतने बड़े व्यक्तित्व के लोग gujarat की राजनीति में थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी जैसे लोग। हिंदुस्तान की राजनीति, राजनीति में अगर हम नैतिकता की बात करें, लाल बहादुर शास्त्री जी को हम नहीं भूल सकते। जय जवान जय किसान का जिन्होंने नारा दिया, जिनके आवाहन पर जब उन्होंने कहा कि देश में अनाज का संकट हो गया है, एक दिन का उपवास रखो, तो देश के युवाओं ने, माताओं बहनों ने, बुजुर्गों ने, गांव में रहने वाले किसानों ने लाल बहादुर शास्त्री जी के आवाहन पर एक दिन का उपवास रखा, अन्न का संकट दूर हुआ। यह हिंदुस्तान की राजनीति में नैतिक, नैतिकता थी। चौधरी चरण सिंह जी को भी हमको याद करना चाहिए। चौधरी चरण सिंह जी किसानों के बहुत बड़े नेता हुए। मुझे याद है हमारे यहां सुल्तानपुर उत्तर प्रदेश में वो अपनी पार्टी का प्रचार करने के लिए आए थे। जब मंच पर जा रहे थे तो लोगों ने कहा, आपने जिसको अपने विधायक पद का प्रत्याशी बनाया है चौधरी साहब, वो तो शराब पीकर नाली में गिरा रहता है, ऐसे आदमी को क्यों आपने प्रत्याशी बना दिया? उन्होंने पूछा, क्या ऐसी बात सच है? पार्टी के कार्यकर्ताओं ने कहा, हां बिल्कुल सच है। आपको जानकर गर्व होगा, चौधरी चरण सिंह जी हिंदुस्तान के किसानों के नेता मंच पर खड़े होते हैं भाषण देने के लिए, तो उन्होंने कहा, मैं गलती से अपने प्रत्याशी का प्रचार करने के लिए आया हूं, ये शराबी है, इसको वोट मत देना। हिंदुस्तान की राजनीति में ऐसे ऐसे लोग थे, ऐसे ऐसे नेता थे। और मुझे गर्व है, खुशी है कि राजनीति की उस परंपरा को, संघर्ष की उस परंपरा को, आंदोलन की उस परंपरा को अगर gujarat में किसी ने जीवित रखा है तो उस नौजवान शख्स का नाम है hardik patel। मैं इसलिए, इसलिए इनको बधाई भी देना चाहता हूं और बहादुर लोगों की दिल से इज्जत करता हूं, इसलिए हमेशा आपके साथ हर आंदोलन में, हर संघर्ष में खड़ा रहूंगा, ये यकीन दिलाना चाहता हूं। लेकिन एक अनुरोध साथ में करूंगा, हार्दिक भाई, ये जो बेईमान लोग हैं, ये अनशन से मान, मानने वाले लोग नहीं हैं। ये तो चाहते हैं जितने संघर्ष करने वाले हैं, जितने लड़ने वाले हैं, जितने आंदोलन करने वाले हैं, ये आमरण अनशन करके अपना जीवन दे दें। आपसे मैं कहना चाहता हूं, लड़ो, संघर्ष करो, इनको राजनीति के क्षेत्र में, आंदोलन के क्षेत्र में पराजित करने का काम करो। इनके सामने आमरण अनशन करके अपने जीवन पर संकट लाने की आवश्यकता नहीं है। आज बड़े दावों के साथ एक सरकार आ गई और किसी को समझ में नहीं आ रहा यह सरकार कैसे आ गई। 2014 में लगता था कि हां मोदी जी का थोड़ा बोलबाला है। 2019 के चुनाव में तो चारों तरफ सन्नाटा था। जहां हम लोग जाते थे लोग कहते थे 2 करोड़ रोजगार का वादा किया मोदी जी ने, पूरा नहीं किया। 15 लाख देने का वादा किया, पूरा नहीं किया। महिलाओं को सुरक्षा देने का वादा किया, पूरा नहीं किया। डॉलर 40 रुपए में हो जाएगा वादा किया, पूरा नहीं किया। कहा पेट्रोल 39 रुपए में बिकेगा, डीजल 28 रुपए में बिकेगा, वादा पूरा नहीं किया। और तो और ऐसे ऐसे वादे कर दिए, बोले टैक्स ही खत्म हो जाएगा, इनकम टैक्स देश में समाप्त कर दिया जाएगा। 5 साल में सरकार की कोई उपलब्धि जब नहीं हुई तो फिर से हिंदू और मुसलमान के खाने में देश को बांटकर चुनाव के मैदान में आ गए। और जिस तरफ हम लोग जिक्र करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, आज हर आदमी के मन में संशय है कि ये चुनाव परिणाम कहीं ईवीएम के आशीर्वाद से तो नहीं आया है। एक संशय है, लोगों के मन में संदेह है। जिन लोगों को गांव में नहीं घुसने देते थे, हमारे यहां दिल्ली में जिन सांसद के प्रत्याशी को गांव में नहीं घुसने देते थे, वो 6 लाख से चुनाव जीत के आ गया। 6 लाख से चुनाव जीत के आ गया। तो कैसे हुआ ये? 303 सीटें आ गई, 352 सीटें एनडीए की आ गई। और आप देखिए, चुनाव जब शुरू होता है, किसी को पता चले ना चले, किसी को जानकारी मिले ना मिले, सर्वे वाले ना जान पाए, टीवी वाले ना जान पाए, मीडिया वाले ना जान पाए, जनता को पता ना चले, लेकिन अमित शाह को सबसे पहले पता चल जाता है। वो कहते हैं अब की बार 300 पार, और 303 आ गए। और नंबर भी खतरनाक आया, 303। 303 की गोली होती है, हैं? तो मैं सिर्फ यह कहना चाहता हूं कि यह जो चुनाव परिणाम आया है, यह मुद्दों के नाम पर नहीं आया। देश के किसान के सामने गंभीर संकट है, उसको फसल का 1.5 गुना दाम नहीं मिलता। नौजवान बेरोजगारी की मार झेल रहा है। हिंदुस्तान की आजादी के बाद 45 वर्षों में सबसे ज्यादा अगर बेरोजगारी का स्तर बढ़ा है तो इस सरकार में बढ़ा है।
महिलाओं की सुरक्षा की हालत यह है कि आज जिस राज्य में भी उठाकर देख लीजिए, प्रतिदिन आपको हर जिले में मासूम बच्चियों के साथ बलात्कार की घटना सुनने में सामने आती है। उत्तर प्रदेश की मैं बता सकता हूं, gujarat का आंकड़ा अभी आपने दिया, आज प्रतिदिन करीब 20 से ज्यादा महिलाएं अपहरण के मामले में, बलात्कार के मामले में gujarat के अंदर पीड़ित होती हैं, ऐसा आंकड़ा अभी हार्दिक भाई ने जानकारी दी। आज महिला सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा है gujarat के अंदर। उत्तर प्रदेश में अलीगढ़ के अंदर 2.5 साल की मासूम बच्ची की हत्या हो जाती है। हमीरपुर में मासूम बच्ची के साथ बलात्कार और उसकी हत्या हो जाती है। मुजफ्फरनगर हो, मेरठ हो, हर जिले के अंदर अपराध तेजी के साथ बढ़ रहा है। अभी जिक्र किया था शक्ति सिंह गोहिल जी ने यहां पर कि सोनभद्र में क्या हो गया, 10 लोगों की नृशंस हत्या कर दी गई, लेकिन इसके खिलाफ आप आवाज नहीं उठा सकते। अगर यह घटना बंगाल में हुई होती, किसी दूसरे राज्य में हुई होती तो मीडिया बखेड़ा खड़ा कर देता, लेकिन चूंकि उत्तर प्रदेश के अंदर 10 लोगों की हत्या हुई, 2 जवान पुलिस के मार दिए गए, मीडिया खामोश इसलिए है कि वहां पर भारतीय जनता पार्टी का राज है। ये दोहरा चरित्र भी मीडिया को, देश के लोगों को समझ में आ रहा है। आज मीडिया की भी निष्पक्षता सवालों के घेरे में है, इसके बारे में भी हमको सोचना पड़ेगा। आज सोशल मीडिया एक माध्यम है जहां से आप सही जानकारी दे सकते हैं, वहां पे भी ट्रॉल बैठा दिए गए, बीजेपी के ट्रॉल बैठा दिए गए, दिन रात गालियां देते रहते हैं। कोई भी नेता कुछ भी लिखे, कोई बयान दे, उसके नीचे गाली देने वाले पड़ जाते हैं। इसलिए एक बड़ा चुनौती का समय है इस समय, और ऐसे समय में हम सबको एक साथ संगठित होकर भारतीय जनता पार्टी की नीतियों के खिलाफ संघर्ष करना होगा, लड़ना होगा, और वो चेतना gujarat से निकलेगी और पूरे देश में फैलेगी, ऐसा मुझे यकीन और भरोसा है। भाई hardik patel जी के नेतृत्व में इस अभियान को, इस आंदोलन को हम लोगों को आगे बढ़ाना है, ले चलना है। साथियों और दोस्तों, आज एक और घटना मुझे याद आती है इस चुनाव परिणाम को देखकर। पूरे तरफ खामोशी, सन्नाटा की स्थिति है। कहीं कुछ हो जाता है, कहते हैं लोग चुप रहिए, आप खामोश रहिए, क्योंकि इतना प्रचंड बहुमत मिल गया, इतनी बड़ी बड़ी बहुमत के साथ बीजेपी जीत के आई, अब आप लोग मत बोलिए। क्या ये हमारे लोकतंत्र की शिक्षा है कि यह, क्या ये बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का संविधान हमें कहता है? मैं कहना चाहता हूं, भाजपा की 300 नहीं, 350 नहीं, 543 में से 540 सीटें भी आ जाए, फिर भी उनकी गलत नीतियों का विरोध करने का अधिकार एक एक हिंदुस्तानी को है। इस बात को याद रखना। और इस पर मुझे याद आता है आज उस संसद के अंदर जहां पे लोग खामोश हैं, चुप हैं, मुद्दों को उठाते नहीं, उसी संसद में डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जैसे नेता हुए, उसी संसद के अंदर राजनारायण जी जैसे नेता हुए, उसी संसद के अंदर एक बड़े-बड़े नेता जिन्होंने संघर्ष भी किया, जेल भी गए और अपने आवाज को संसद के अंदर उठाया। ये इस बात की चिंता नहीं की कि हमारे साथ 10 सांसद हैं कि 2 सांसद हैं कि 5 सांसद हैं। इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, hardik patel की शक्ति सांसद और विधायक और मंत्री की नहीं है। hardik patel की शक्ति जन आंदोलन की शक्ति है, आपकी शक्ति है, आपके प्रेम और आपके स्नेह की शक्ति है। इसको जिंदा रखिएगा, इसको कायम रखिएगा। आज 2 साल की सजा ऐसे मामले में हो गई जिसमें hardik patel 12वें नंबर के आरोपी, बारह तेरह नंबर के आरोपी, ग्यारह बारह नंबर के आरोपी को सजा और ऊपर के 10 आरोपी बरी। इसका मतलब तो समझ में आ रहा है ना। लेकिन हमारे देश में कहा जाता है भाई आप न्यायालय के ऊपर सवाल नहीं उठा सकते। हम भी सवाल नहीं उठा रहे हैं, लेकिन सोचने पर मजबूर होना पड़ता है कि क्या कारण है कि आज चुन चुन कर ऐसे नेताओं पर कार्रवाई की जा रही है जो सरकार के खिलाफ आवाज उठाने का काम करते हैं। मैं आज इस मंच के माध्यम से कहना चाहता हूं, इस gujarat ચેતના સંમેલન में कहना चाहता हूं, मोदी जी और अमित शाह जी और उनकी पार्टी से कहना चाहता हूं, एक नहीं 1000 मुकदमे लिख लो, हमारा आंदोलन संघर्ष आपकी गलत नीतियों के खिलाफ जारी रहेगा। ये लाठी डंडे और जेल के दम पे आप इस आंदोलन को रोक नहीं सकते। इस gujarat ने पाटीदारों का आंदोलन देखा, दलितों का आंदोलन देखा, ओबीसी का आंदोलन देखा, सभी आंदोलनों का गवाह ये gujarat रहा है। लेकिन आप मुझे जरा बताइए, जो आंदोलनकारियों को मारा गया और उनके खिलाफ जो कार्रवाई होनी थी, जिन लोगों ने मारा उन पर आज तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, लेकिन जो लोग आंदोलन में शामिल थे उन पे मुकदमे लगा लगा के इसलिए सजाएं कराई जा रही हैं कि ये लोग चुनाव की राजनीति से दूर रहे, ये लोग चुनाव नहीं लड़ने पाए। मैं उम्मीद करता हूं सुप्रीम कोर्ट में hardik patel जी का मामला गया है, उम्मीद करता हूं और भरोसा है कि देश के सर्वोच्च न्यायालय से इनको न्याय मिलेगा और जल्द ही चुनावी राजनीति में, चुनाव के मैदान में भी आप कूदेंगे और जीत कराएंगे, ऐसा मुझे पूरा यकीन और भरोसा है। आज साथियों, एक सरकार हमारी दिल्ली में चल रही है, क्या हालत कर दी हम लोगों की। केजरीवाल के घर पे दरोगा भेज देते हैं, दफ्तर पे सीबीआई भेज देते हैं। मनीष सिसोदिया पूरी दुनिया में शिक्षा मंत्री के रूप में प्रख्यात हैं, उनकी चर्चा हो रही है, उनके घर पे सीबीआई। हमारे स्वास्थ्य मंत्री के मोहल्ला क्लिनिक के मॉडल की अमेरिका न्यूयॉर्क में चर्चा हो रही है, उसके घर पे सीबीआई। 25-25 विधायकों को उठा के जेल के अंदर डाल दिया, 19 को कोर्ट ने बरी कर दिया, कहा कि इनके खिलाफ कोई साक्ष्य नहीं। इसका मतलब दुर्भावना से केंद्र में बैठी हुई सरकार राज्य सरकारों के खिलाफ काम कर रही है। इसके बारे में भी हम लोगों को बोलना पड़ेगा, आवाज उठानी पड़ेगी। ये मुकदमों और डंडों और सीबीआई के डर से देश नहीं चलेगा। इस देश को अगर चलाना है और आगे बढ़ाना है तो सभी राज्य सरकारों को, चाहे वो विपक्ष की हो चाहे सत्ता पक्ष की हो, उनको न्याय देना होगा, एक निगाह से देखना होगा, उनके साथ सौतेला व्यवहार बंद करो, ये हम कहना चाहते हैं। हमने देखा अभी कर्नाटक में क्या हो रहा है, गोवा में क्या हुआ, उसके पहले अरुणाचल में क्या हुआ था, उत्तराखंड में क्या हुआ था। पूरे देश में आज राज्यपाल के डंडे से सरकारें चलाई जा रही है और सारी सारे समस्याओं को दबाने के लिए, वो चाहे किसान की समस्या हो, वो चाहे नौजवान की समस्या हो, वो माताओं बहनों की सुरक्षा की समस्या हो, एक ही फार्मूला बीजेपी के पास है, हिंदू करो मुसलमान करो, देश को दो टुकड़ों में बांटकर और अपनी राजनीति साधो। मैं आपसे कहना चाहता हूं, असेंबली का काम, पार्लियामेंट का काम मंदिर और मस्जिद बनाना नहीं है। संसद का काम हमारे बच्चों को शिक्षा देना है, साफ पानी देना है, बिजली देना है, पढ़ाई देना है, देश को तरक्की पर ले जाना संसद का काम है। संसद का काम हिंदू मुसलमान करना नहीं है, मैं आपसे ये कहना चाहता हूं। लेकिन पूरे देश को हिंदू और मुसलमान के खाने में बांट दिया, जाति और धर्म के खाने में बांट दिया। इनके नेता कहते हैं ताजमहल तोड़ डालो इसलिए कि इसको मुगलों ने बनाया। मैंने कहा फिर पार्लियामेंट भी तोड़ डालो, उसको भी अंग्रेजों ने बनाया, कुतुब मीनार भी तोड़ डालो, जीटी रोड भी तोड़ डालो, अरे लाल किला जहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भाषण देते हैं वो भी मुगलों ने बनाया, उसको भी तोड़ डालो। तोड़ने से नहीं, हिंदुस्तान जोड़ने से आगे बढ़ेगा, जोड़ने से। यह वो मुल्क है जहां बिस्मिल्लाह खान की सहनाई संकट मोचन के मंदिर में गूंजती है। यह वो मुल्क है जहां मलिक मोहम्मद जायसी पद्मावत लिखते हैं। यह वो मुल्क है जहां रसखान को पढ़कर हम भगवान कृष्ण के बारे में जानते हैं। यह वो मुल्क है जहां मोहम्मद रफी गाना गाते हैं, सुख के सब साथी दुख में ना कोई, मेरे राम तेरा नाम एक सांचा दूजा ना कोई। यह वो हिंदुस्तान है। इस हिंदुस्तान की खूबसूरती को बर्बाद मत करो, इस हिंदुस्तान को तोड़ने का काम मत करो। आजादी के आंदोलन में आपका क्या योगदान रहा है हम सब जानते हैं।
आरएसएस और बीजेपी का क्या योगदान, इस संस्था का क्या योगदान रहा है, हम जानते हैं। इसी विचारधारा ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी अहिंसा के पुजारी की हत्या की थी। हम इस विचारधारा को आगे बढ़ने नहीं देंगे। हम नफरत की बुनियाद पे नहीं, मोहब्बत की बुनियाद पे हिंदुस्तान को बनाने का काम करेंगे, गुजरात को बनाने का काम करेंगे। मुझे बहुत खुशी है, आज सभी जाति, सभी धर्म, सभी तरह के लोग आज इस मीटिंग में शामिल होने के लिए आए हैं। साथी राजस्थान से भी आए हैं, महाराष्ट्र से भी आए हैं, दिल्ली उत्तर प्रदेश से भी आए हैं। हम सब ये बताते हैं, हमारे तो राष्ट्रगान में भी लिखा है, पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा, द्राविड़, उत्कल, बंगा, सारे राज्यों का जिक्र हम करते हैं, उससे हिंदुस्तान बनता है। ये अलग-अलग भाषाओं को लड़ाकर, जातियों को लड़ाकर, धर्मों को लड़ाकर आप हिंदुस्तान की तरक्की नहीं कर सकते। और मैं ऐसा मानता हूं कि मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी अपनी सारी कमियों और गुनाह को छुपाने के लिए धर्म और जाति का सहारा लेते हैं। एक तरफ गुजरात के सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, जिनको अपनी पत्नी के निधन की सूचना मिली, फिर भी अपने कर्तव्य से पीछे नहीं हटे। दूसरे तरफ नरेंद्र मोदी जी हैं, पुलवामा की घटना में जवान मारे गए, लेकिन वो अपनी फिल्म की शूटिंग जारी रखते हैं। ये संवेदनाओं का अंतर है जिसे हमें समझना पड़ेगा, जिसे हमें समझना पड़ेगा। इस खाली भा-, भाषण देने से काम नहीं चलेगा। भाषण देने में तो मोदी जी का कोई जोड़ ही नहीं है, कब क्या बोल दें कुछ पता ही नहीं चलता। बिहार में गए तो बोले जब सिकंदर बिहार में आया था तो बिहारियों ने मार के भगाया था। अब सिकंदर कभी बिहार गया ही नहीं। फिर कहने लगे शहीद आजम भगत सिंह जब अंडमान निकोबार की जेल में बंद थे। अब शहीद आजम भगत सिंह अंडमान निकोबार की जेल में कभी बंद ही नहीं थे। तक्षशिला को बिहार में पहुंचा दिया। हमारे यहां उत्तर प्रदेश में गए तो बोले कि बाबा गुरु नानक देव, संत कबीर और गुरुना-, गोरखनाथ, बाबा गोरखनाथ जी एक साथ मीटिंग करते थे। अब उनके जीवन काल में सौ सौ साल का अंतर है, तो मीटिंग एक साथ कब करते थे? फिर कहने लगे जब दयानंद सरस्वती जी की श्यामा प्रसाद मुखर्जी से मुलाकात हुई थी, जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी की उम्र 8 साल की थी, तब दयानंद सरस्वती जी का निधन हो चुका था। अब उनकी मीटिंग कब हुई? फिर कहने लगे नाले की गैस से आप लोग चाय बना लीजिए, और सारे वैज्ञानिक बैठ के ताली बजा रहे। ये खूबसूरती मोदी जी में है कि कोई भी काम करते हैं, प्रचारित ऐसा करते हैं कि आपको दीपावली और होली का त्योहार मनाने के लिए मजबूर कर देते हैं। बोले one nation one tax, GST लेके आ रहे हैं। अमिताभ बच्चन को देखिए, लता मंगेशकर का गाना सुनिए, रात में 12 बजे वन नेशन वन टैक्स।
आपसे टैक्स बढ़ाने का भी जश्न मनवा दिया मोदी जी ने, पांच परसेंट से अट्ठाईस परसेंट टैक्स कर दिया और बोले जश्न मनाओ देश के लोगों, tax one nation one tax हो रहा है। तो ऐसी खूबसूरती हमारे प्रधानमंत्री जी के अंदर है। कब क्या बोल जाते हैं उनको खुद पता नहीं चलता, कब क्या बोल देंगे उनको खुद पता नहीं चलता। इसलिए उनकी वादों की पड़ताल कर लिया कीजिए, जांच कर लिया कीजिए। ये वही भाजपा के लोग हैं जिन्होंने एक दिन में पूरी दुनिया में गणेश जी को दूध पिला दिया। हमारे यहां एक सेठ जी थे बगल में, सेठ जी ने कहा भैया हमारा दूध तो गणेश जी नहीं पिए, तो भाजपा के नेता ने कहा पाप किए होगे चाचा इसीलिए नहीं पिए। तो उसने कहा नहीं नहीं पिए पिए, लेकिन थोड़ा थोड़ा पिए, ज्यादा नहीं पिए। ऐसे होशियार लोग हैं, इनसे थोड़ा सावधान रहने की जरूरत है, इनसे संभल कर चलने की जरूरत है। आतंकवाद की, पाकिस्तान की, हिंदू की, मुसलमान की बात अगर ये लोग करते हैं तो आपको जरूर इनसे सवाल पूछना चाहिए कि आप आतंकवाद की बात करते हैं, लेकिन अफजल गुरु को शहीद मानने वाली पीडीपी के साथ तुमने कश्मीर में सरकार क्यों बनाई? आपको सवाल इनसे करना चाहिए, इनसे पूछना चाहिए कि पठानकोट में जहां हमारे शहीदों ने अपने प्राण गंवाए, उस पठानकोट में आईएसआई को जो हिंदुस्तान में आतंकवाद फैलाता है उसको बुलाकर तुमने जांच क्यों करवाई? आपको सवाल इनसे पूछना पड़ेगा। जिस पाकिस्तान को हम अपना दुश्मन मानते हैं उस नवाज शरीफ को गले लगाते हो, साड़ी और सेवई का खेल खेलते हो और बिना बुलाए हिंदुस्तान से पाकिस्तान चले जाते हो, इसका जवाब कौन देगा? आपको इनसे सवाल पूछना पड़ेगा। मसूद अजहर जिसको लाने के लिए आज तुम प्रयास कर रहे हो, उस मसूद अजहर को छोड़ने का काम किसी और ने नहीं, भारतीय जनता पार्टी ने किया था। यह इनका इतिहास है। इनको राष्ट्रवाद और देशभक्ति पर बोलने का अधिकार नहीं है। ये आपसे राष्ट्रवाद और देशभक्ति का प्रमाण पत्र मांगते हैं। इतिहास है, पढ़ लेना। बावन साल तक नागपुर के मुख्यालय पर तिरंगा झंडा नहीं फहराया गया। आज वो लोग आपसे तिरंगे की बात करते हैं, वो लोग कहते हैं हम राष्ट्रभक्ति करेंगे, हम राष्ट्रवाद करेंगे, हम देशभक्ति करेंगे। अरे बेईमानो, पहले अपनी देशभक्ति, अपने राष्ट्रभक्ति पर हमसे खुली चर्चा करो। हम ये साबित करना चाहते हैं तुमने हमेशा राष्ट्र को तोड़ा है, राष्ट्र को नुकसान पहुंचाने का काम किया है, और इस देश के लोगों ने हमेशा राष्ट्र को जोड़ा है और राष्ट्र को आगे ले जाने का काम किया है। hardik patel जैसे लोग, इनकी ताकत आपको कम लग सकती है, लेकिन सत्ता से लड़ने की हिम्मत और ताकत अगर किसी शख्स में है तो ऐसे नौजवानों में है। इसलिए इनको हृदय से बधाई और धन्यवाद देना चाहता हूं।
एक लाइन मुझे याद आ गई कि इस नदी की धार से थोड़ी हवा आती तो है, इस नदी की धार से थोड़ी हवा आती तो है। आज जिस प्रकार की उदासी चारों तरफ है, जिस प्रकार से लोग डरे हुए हैं, जिस प्रकार से लोग घरों में बैठे हुए हैं, इसलिए मुझे याद आता है कि इस नदी की धार से थोड़ी हवा आती तो है और नाव जर्जर ही सही लहरों से टकराती तो है, नाव जर्जर ही सही लहरों से टकराती तो है। आपकी बहादुरी को, आपकी हिम्मत को मैं सलाम करना चाहूंगा। आज मुल्क की हालत यह हो गई, किसान देखो तो परेशान, नौजवान देखो तो परेशान, व्यापारी देखो तो परेशान, माताएं बहनें परेशान। आज पूरा देश अडानी को, अंबानी को, नीरव मोदी को, टाटा को, बिरला को, जेपी को, बड़े बड़े पूंजीपतियों को दे दिया गया है। आठ लाख पचपन हजार करोड़ का कर्जा चंद उद्योगपतियों के ऊपर है। बेरोजगार नौकरी मांगते हैं, सरकार कहती है पैसा नहीं है। किसान कर्ज माफी की बात करता है, सरकार कहती है पैसा नहीं है। महिलाएं सुरक्षा मांगती हैं, सरकार कहती है पैसा नहीं है। अरे जब इनके लिए पैसा नहीं है तो इन पूंजीपतियों का पांच लाख तिरपन हजार करोड़ रुपए तुमने क्यों माफ किया? इसका जवाब सरकार से हमें मांगना होगा। ये बड़े सवाल हैं जिन सवालों को हमको पूछना होगा। आज हमारा आपका पैसा जो बैंकों में जमा रहता है, किसान का, मजदूर का, नौजवान का, कर्मचारी का, वो पैसा उठाकर पूंजीपतियों को कर्ज के रूप में दे दिया जाता है। आठ लाख पचपन हजार करोड़ का कर्जा बांट दिया। जब कर्जा नहीं पूरा हो पाया तो उसको एनपीए कर दिया और पांच लाख तिरपन हजार करोड़ का कर्जा माफ कर दिया। जब पूंजीपतियों का कर्जा माफ कर सकते हो तो किसान का कर्जा माफ करो, बेरोजगार का कर्जा माफ करो, छोटे व्यापारियों का भी कर्जा माफ करो। ये दोहरा न्याय का सिद्धांत इस देश के अंदर नहीं चलेगा। आलू का किसान लाठी खाता है, पानी मांगो तो लाठी, जमीन का मुआवजा मांगो तो लाठी, गन्ने का दाम मांगो तो लाठी, पानी सिंचाई के लिए मांगो तो लाठी। ये लाठी के दम पर जो सरकार चल रही है, आपकी आवाज को दबाने की जो कोशिशें हो रही हैं, उन कोशिशों के खिलाफ आपको खड़ा होना पड़ेगा। वतन की जो हालत सुनाने लगेंगे तो पत्थर भी आंसू बहाने लगेंगे। वतन की जो हालत सुनाने लगेंगे तो पत्थर भी आंसू बहाने लगेंगे। अगर भीड़ में खो गई आदमियत तो उसे ढूंढने में जमाने लगेंगे। इंसानियत को, आदमियत को बचाने के लिए हम सबको काम करना है, एक साथ चलना है, एक साथ मिलकर इस कारवां को आगे बढ़ाना है। फिर से आज एक बार फिर hardik patel जी को उनके जन्मदिन पर ढेर सारी शुभकामनाएं देते हुए मैं अपनी बात को खत्म करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। इंकलाब, इंकलाब, इंकलाब। बहुत बहुत शुक्रिया।